जनपत पहरेज की विकास खंड मेहीपुरा ग्राम पंचेद विश्राम गाउं में ग्राम परधान की दबंगाई कुछ इसकदर चरम सीमा पर मिली की दो वर्स से ग्रामलो बालू आरे हेंटपंप की रिपेरिंग के लिए चकर काट रहे हैं परंतु ग्राम परदान ग्रामलों की समस्या के निस्ताण कराने के बज़ाए यह करकर टाल देते हैं कि सरकारी हेंटपम की रिपेरिंग बजट नहीं आई है इसकी मरमत आप लोग आजवे मिलकर करवा दीजे ग्रामलों के मताबिक दो वर्से उनके यही समस्या बनी पढ़ी परंतु दिन वर्स से ग्राम परदान ये कहते आ रहें कि सरकारी हेंटपम के रिपेरिंग की वज़ा हमारे पास नहीं है इसकी जानकारी समदता जिबराईल खान दौरा जब ग्राम विकास अधकारी से ली गए तो ग्राम विकास अधकारी का कहना है कि सरकारी हेंटपम खराब होने की जानकारी हमें नहीं दी गई यह समस्य गिरामिर के दो साल से बनी हुई है, ये मुझे आप से मालूम है सरकारी हैंपम के मरमत जल्द ही करवानी के अज्वासन देने के जब कि गिरामलों का कैना गिराम परधान के पास कोई गिरामले मिलकर इस समस्या का रूबरू करवा चुके हैं परंतु गिराम परधान का ये सब आ रहा है इसकी बज़र हमारे पास नहीं है खास रिपोर्ट जिब्राइल खान के साथ जी बिरिज लाल के द्वारे पे लगा हुआ है ये बता ये नल जो आप बता रहे हैं नल की समस्या है ये कितन परधान के अपना काम चलाते हैं मंगर इसमें न प्रभ दलवाते हैं न कुछ भी बहुत सिकाइट कर दी हम लोग बोलते हैं अगर तुमको पानी पीना तो अपने बूत पैसा जो उटाओ इसमें लगाओ तो प्यो परधान जी कह रहे हैं कितने दिने से आप लोगों की समस परधान के अगर कुछ भी बिगड़ जाता है तो अपने बूत हम लोग मिस्टरी बलवाते हैं तब इसको बनवाते हैं अच्छा लेकिन परधान नहीं सुद्वार कर दान को आते हैं कि तुमको पानी पीना हमको पाई नहीं पीना क्या नाम है परधान जी का इसमें माधु पूरे देवी है उनका पति कमला परसाद